हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज रेलवे से बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत बड़ी खबर। रेलवे के चेयरमैन बदल गए हैं और V.K. Yadav जी का कार्यकाल समाप्त हो गया है, यानी उनका कार्यकाल खत्म हो गया। अब नए चेयरमैन बन गए हैं Suneet Sharma जी। आप लोग सुबह से इंतजार कर रहे थे कि RRB NTPC Second Phase का एग्जाम डेट और सिटी इंटीमेशन लिंक कब से एक्टिव हो जाएगा। तो अभी अभी उसकी बात छोड़ दीजिए, अभी उसकी खबर मैं दूंगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ, उस पर क्या होने वाला है। बट ये बहुत बड़ी खबर है फ्रेंड्स कि चेयरमैन जो बदल गए हैं, उनका कार्यकाल खत्म हो गया है। अब कई लोग के मन में काफ़ी सवाल उठने लगेंगे कि अब चल रही भर्तियों का क्या होगा, क्या ये परीक्षाएँ होंगी अपने समय से या नहीं होंगी, लेट होंगी, ये होंगी होंगी, मतलब बहुत सारी मतलब सवाल आपके मन में अब उभरने लगेंगे ये बात जान के जब चेयरमैन बदल के तब क्या होगा, क्योंकि चेयरमैन हेड होता है भर्ती परीक्षाओं का, आप जानते हैं चेयरमैन और सीईओ दोनों एक ही हैं वो, ठीक है। कंबाइंड पोस्ट होता है रेलवे में। जो V.K. Yadav जी थे चेयरमैन भी थे, सीईओ भी थे, तो नए जो बने Suneet Sharma, ये भी चेयरमैन एंड सीईओ दोनों हैं अकेले, ठीक है। तो उसके बाद हम बात करेंगे कि RRB NTPC Second Phase exam date and city admission link का क्या हुआ, इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है अभी, ठीक है। तो पहले हम बात करते हैं इनका न्यूज़ पहले हम देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, ये देखिए हम हिंदुस्तान टाइम्स का न्यूज़ ओपन किए हुए हैं friends. Home India news, Suneet Sharma is the new chairman and CEO of the railway board. Suneet Sharma is the new chairman and CEO of the railway board. The extended one year tenure of Sharma's predecessor Vinod Kumar Yadav, who also became the restructured board's first CEO, ended on December thirty first. तो कहा जा रहा है कि जो Suneet Sharma, इनसे पहले जो विनोद कुमार यादव थे, इनको एक बार पहले ही एक्सटेंशन मिल चुका था एक साल का, ठीक है। और ये ऐसे रेलवे के पहले सीईओ थे जिन्हें रीस्ट्रक्चर रीस्ट्रक्चर किया गया था, यानी कि जिन्हें दोबारा बनाया गया था। तो रेलवे के पहले सीईओ थे विनोद कुमार यादव, जिन जिनका कार्यकाल बढ़ाया गया था। और उसके बाद क्या किया गया फ्रेंड्स, Suneet Sharma को लाया गया है जो नए हैं। तो इनके बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं कि Suneet Sharma जी कौन हैं। ये कल शाम के पाँच तेईस मिनट का न्यूज़ है फ्रेंड्स। तो Suneet Sharma जी का फोटो देख लीजिए पहले आप, ठीक है। सोर्स ट्विटर है। फिर आगे क्या लिखा हुआ है, the appointments committee of the cabinet on Thursday approved the appointment of Suneet Sharma as the new chairman and CEO of the railway board. The extended one year tenure of Sharma's predecessor Vinod Kumar Yadav, who also became the restructured board's first CEO, ended on December thirty one. यानी कि यहाँ बताया जा रहा है जो द अपॉइंटमेंट कमेटी है कैबिनेट की, वो कल यानी थर्सडे को अप्रूव कर दी थी Suneet Sharma को नए चेयरमैन और सीईओ के रूप में रेलवे बोर्ड के। इससे पहले क्या जो ये विनोद कुमार यादव जो इनके प्रेडिसेसर हैं, ये क्या है, इनका जो कार्यकाल जो है इकतीस दिसंबर को ही खत्म हो जा रहा है, इनका टेन्योर जो है इकतीस दिसंबर को खत्म हो जा रहा है। जो क्या हुआ था, जिनका कार्यकाल एक साल पहले ही बढ़ा दिया गया था, ठीक है। अब इसका क्या लिखा हुआ है, Sharma is a Special class railway apprentice officer of the 1978 batch, यानी कि जो Suneet Sharma है ये S C R A officer हैं, ठीक है, उन्नीस सौ अठहत्तर बैच के। S C R A exam आप लोग को मालूम होगा दो हज़ार तेरह तक शायद हुआ था, उसके बाद इसे बंद कर दिया गया। क्यों बंद कर दिया गया? क्योंकि इसका एग्ज़ाम जो है यूपीएससी के थ्रू होता था और ज्वाइनिंग रेलवे कराता था, तो यूपीएससी के ऊपर बर्डन पड़ जाता था, लगभग चालीस बयालीस पोस्ट आते थे हर साल, और ये रेलवे को देता था ट्रेनिंग कराने के लिए, तो रेलवे ट्रेनिंग नहीं टाइम से करा पाता था, इसके पास जगह नहीं खा लेता था, तो यूपीएससी ने मना कर दिया एग्जाम कराने से। फिर दो हज़ार तेरह के बाद इस एग्जाम को बंद ही करा दिया गया। इसमें कुछ ज़्यादा क्वालिफिकेशन नहीं था, केवल आपको पीसीएम से ट्वेल्थ पास होना जरूरी था। फिर आपको क्या करना था, इसका एंट्रेंस देना था, इसके बाद आपको चार साल का बीटेक कराया जाता था यूपीएससी की तरफ से, ठीक है। लेकिन यूपीएससी देखा उसका खर्च ज़्यादा बढ़ रहा है, तो फिर क्या हुआ, आ, वो मना कर दिया। रेलवे क्या है, मतलब कि रेलवे के पास जगह नहीं रहता था ज्वाइनिंग के लिए, ठीक है। मान लीजिए यूपीएससी कैंडिडेट्स को भेज देता पर रे, रेलवे ले नहीं पाता था, काफ़ी इंतजार करना पड़ता था कैंडिडेट्स को, ठीक है। इससे क्या होता था, यूपीएससी को प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था पड़ता था इसलिए एस सी आर ए बंद कर दिया गया, ठीक है। फिर he has earlier served as the general manager of modern coach factory Raebareli and divisional railway manage, manager Pune central railway etcetera. मतलब इससे पहले ये यहाँ पे काम कर चुके हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये न्यूज़ हो गया। ये Suneet Sharma जी आ गए हैं नए चेयरमैन एंड सीईओ, जो इससे पहले विनोद कुमार यादव जी थे, जो कॉन्फ्रेंस के थ्रू बताए थे एग्जाम डेट्स बारे में। अब आगे क्या होगा ये कोई नहीं जानता है। वैसे अभी तक आप जान रहे हैं जो भी क्रिया हो रही है, काम हो रही है, वो सब कॉन्फ्रेंस के बेस पे ही हो रही है। लेकिन अब क्या होगा, अगर कुछ इसमें चेंजेस होता है तो कोई जवाबदेह नहीं रह पाएगा। बट वैसे उम्मीद करते हैं कि सब कुछ अपने टाइम से हो जाए, क्योंकि ऑलरेडी बहुत कुछ लेट हो चुका है, तो अब टाइम से हो ही जाना चाहिए, क्योंकि टेंडर वगैरह सब कुछ तो फाइनल हो ही गए हैं, एग्जाम डेट वगैरह जब डिक्लेयर हो ही चुके हैं तो फिर सब कुछ फाइनल हो ही जाना चाहिए। लेकिन अगर अब हम बात करें फ्रेंड्स जो RRB NTPC second phase exam date और सिटी इंटीमेशन लिंक का, तो इसको आज ही बताया गया था कि आज आपको लिंक जो है एक्टिव मिल जाएगा, आज से आप चेक कर सकेंगे सेकंड फेज़ का अपना एग्जाम डेट और सिटी वगैरह। लेकिन अभी तक क्या हुआ फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड कोई भी नोटिस किसी साइट पर नहीं आया है। और अगर आप लिंक ओपन करेंगे तो लिंक में बड़ा अजीब चीज़ दे रहा है, एक ही चीज़ दे रहा है। अगर आप उसमें लिंक पे अपना डिटेल डाल के फिल करके क्लिक करते हैं, लॉगिन करते हैं, तो बता रहा है कि आपका प्रेजेंट फेज़ में शेड्यूल नहीं किया गया है, बाद में जब भी किया जाएगा तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। अब इसे यहाँ ये नहीं पता चल पा रहा है कि ये लिंक पुराना ही है, फेज़ वन का ही है या फिर फेज़ टू का भी आ गया और फेज़ टू में भी जिसका चेक किया जा रहा है उसका नहीं है। तो फ्रेंड्स मैं आपसे ये कहूँगा कि आप लोग एक बार उसी लिंक पे चेक करें, अगर फेज़ टू का भी लिंक एक्टिव हो गया होगा उसी में, तो जिनका फेज़ टू में आएगा उनका पता चल जाएगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में चेक करके ज़रूर बताएं क्या आपका फेज़ टू में दिखा रहा है या फिर नहीं दिखा रहा है, यानी कि आपका कोई डिटेल दिखा रहा है नहीं दिखा रहा है। अगर नहीं दिखाएगा तो वही लिखाएगा लिखेगा कि आपका प्रेजेंट फेज़ में शेड्यूल नहीं किया गया है, जब शेड्यूल किया जाएगा तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा, ठीक है। क्योंकि अभी तक इससे रिलेटेड कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। लेकिन अगर कॉन्फ्रेंस को सच माना जाए, जैसे अभी तक सब कुछ कॉन्फ्रेंस पर हो रहा है, तो आज अब तक लिंक आ जाना चाहिए। तो आप लोग से मैं यही कहूँगा फ्रेंड्स, आप लोग फिर से अपना क्या करें, स्टेटस चेक करें उस पर, उसी लिंक पे देखिए क्या बता रहा है, क्या यही लिख रहा है कि प्रेजेंट फेज में नहीं है या फिर किसी का बता भी रहा है हाँ सेकंड फेज में आ गया है, तो इससे कंफर्मेशन मिल जाएगा हाँ सेकंड फेज़ का भी लिंक एक्टिव हो गया है और सेकंड फेज़ का डिटेल्स में अपलोड कर दिया गया है, फीड कर दिया गया है। तो आप सेकंड फेज़ के लिए चेक कर सकते हैं कि आपका एग्जाम डेट क्या है, एग्जाम सिटी क्या है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए चेक करके कि हाँ सेकंड फेज़ का भी डिटेल्स, डिटेल्स ये लोग फीड कर देंगे, नहीं किए हैं, और आपका एग्जाम डेट या सिटी बता रहा है नहीं बता रहा सेकंड फेज़ का। ठीक है फ्रेंड्स, अभी के लिए बस इतना ही, बाकी बाद में बताऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।